उत्तर प्रदेश से इस वक्त की सबसे बड़ी अपराध जगत की जो खबर सामने आ रही है वह पाकिस्तानी ठगों की है। नमस्कार, मैं अमित और आप देख रहे हैं Hungama Times. आपको बता दें, पाकिस्तान अपनी काली करतूतों से बाज नहीं आ रहा है। इस बार उसने बॉर्डर पर नहीं, हिंदुस्तान में घुसकर लोगों को ठगी का शिकार बनाया। आपको बता दें, झांसा देकर भारत में अब तक के 300 करोड़ ठग चुके हैं ये जालसाज। लखनऊ में दो लोग गिरफ्तार भी कर लिए गए। आपको बता दें, ब्रिटेन में कंपनी रजिस्टर्ड है इंगेजिटर, जो 100 लोगों के जरिए कई देशों में नागरिकों को लूटा है और भारत में 50,000 लोगों को बनाया है अपना निशाना। लखनऊ से गिरफ्तार दो आरोपी दुबई में बैठे मास्टरमाइंड्स के सीधे संपर्क में थे। मल्टी लेवल मार्केटिंग के नाम पर बुना था जालसाजी का ये काला धंधा। आइए डालते हैं अपराध जगत की खबर पर नजर उत्तर प्रदेश राजधानी की।
पाकिस्तानी जालसाज ने झांसा देकर भारत में 300 करोड़ ठगे, लखनऊ से दो लोग गिरफ्तार। आपको बता दें, multi level marketing company Igniter 100 व सोल मैक्स ग्रुप के जरिए पॉन्जी स्कीम चलाकर कई देशों के नागरिकों की गाढ़ी कमाई लूटी जा रही है। भारत में करीब 50,000 लोगों से 300 करोड़ की ठगी की गई है, जबकि अन्य देशों के करीब 10 लाख लोगों से ठगी की बात सामने आई है। मामले में एसटीएफ व लखनऊ पुलिस की संयुक्त टीम ने शुक्रवार को सरस्वती अपार्टमेंट गोमती नगर निवासी अनिरुद्ध नारायण व गोकुल विहार गोमती नगर विस्तार निवासी दीपक राय को गिरफ्तार किया। अनिरुद्ध मूल रूप से जौनपुर व दीपक राय मऊ का निवासी है। दोनों देश में इस नेटवर्क का संचालन कर रहे थे। कंपनी को ब्रिटेन में रजिस्टर्ड कराया गया है और उसका मास्टरमाइंड पाकिस्तान निवासी अब्दुल रहमान संधू है। पकड़े गए दोनों आरोपी दुबई में बैठे अब्दुल रहमान के सीधे संपर्क में थे। एडीजी एसटीएफ अमिताभ यश ने अपनी कंपनी के बारे में जानकारी इंटरनेट मीडिया पर साझा कर लोगों को सावधान भी किया है। एसटीएफ के डिप्टी एसपी कुमार नागर के अनुसार इग्निटर 100 और सोलमैक्स ग्रुप वेबसाइट के जरिए भारत में संचालित हो रही थी। अब्दुल रहमान संधू डायरेक्टर सेलिंग के बहाने पॉन्जी स्कीम चला रहा था। भारत में अप्रैल 2020 में इस स्कीम का संचालक होशियारपुर पंजाब निवासी राकेश सैनी दुबई में रहकर जूम ऐप के जरिए काम कर रहा था। भारत में कंपनी का संचालन कर रहा रीजनल डायरेक्टर अनिरुद्ध नारायण कुछ दिनों पूर्व दुबई भी गया था और राकेश सैनी के पास ठहरा था।
पूछताछ में इस कंपनी के संचालन में जुटे पंजाब निवासी गुरप्रीत सिंह, गुजरात निवासी अमरप्रीत पुरवा व संजय सोनरके के नाम भी सामने आए हैं। सभी यहां कंपनी के रीजनल डायरेक्टर हैं और इनमें अनिरुद्ध सबसे ऊपर था। अनिरुद्ध के विरुद्ध बिहार में एनआई एक्ट के तहत भी 2 केस दर्ज है। पुलिस के मुताबिक अनिरुद्ध ने बताया कि उसने महंगे तोहफे और एजुकेशनल पैकेज का प्रलोभन देकर करीब 20,000 लोगों को कंपनी से जोड़ा और करीब 5 करोड़ रुपए विदेश के खातों में भेजे। कंपनी के शेयर इस दावे के साथ लोगों को दिए जाते थे कि इसकी कीमत आसमान छूने वाली है, जबकि यह कंपनी अब तक किसी शेयर मार्केट में लिस्टेड ही नहीं है। Hungama Times bureau.